Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। तो आज हमारे ब्लॉग की शुरुआत हो रही है शाम के तीन बजे से। तो आज हम बनाएंगे सरसों का साग, तो इसी वजह से जल्दी से खाना बनाना शुरू कर दिया है। तो यहाँ पर सबसे पहले तो हम सरसों का साग लेकर आ गए हैं, तो पहले कट करेंगे इसको। और आज सरसों का साग जो है ना कि कुंदे वाला है, बहुत ही मोटे मोटे कुंदे हैं और ये वाला जो साग होता है बहुत ही टेस्टी बनता है। तो वैसे तो अब तक हम जो छोटे छोटे पेड़ थे वही बना रहे थे, आज जो है ना कि काफ़ी बड़े बड़े पेड़ भी हैं और कुंदे वाला सरसों का साग है और पत्ते कम हैं, तो थोड़ा सा ही लेकर आए हैं, ज़्यादा नहीं है। तो इतना ही काफ़ी अच्छा बनेगा और जितना थोड़ी चीज़ बनाओ उतनी ही अच्छी बनती है। तो मैंने कहा थोड़ा सा ही बनाएंगे, तो कट कर लेंगे, उसके बाद में दो तीन बार इसे अच्छे से धुल लेंगे और अभी से हम रख देंगे चूल्हे पर, क्योंकि अभी यहाँ पर धूप है और इतने टाइम जो है ना कि यहाँ पर अच्छा लगता है खाना बनाते हुए, धूप भी रहती है और एकदम से खुला खुला इधर रहता है और उजाला भी लगता है, बहुत ही अच्छा लगता है यहाँ पर। तो इतने टाइम खाना अब जो है ना कि यहीं पर बनाने लगे हैं तो अच्छा लगता है। तो इधर मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और उससे पहले कुछ बनाया भी था इसमें, तो कढ़ाई चढ़ चुकी है एक बार चूल्हे पर और अच्छे से कढ़ाई को मैंने साफ़ कर लिया है। और अब जो है ना कि सरसों का साग इसमें रख देते हैं उबलने के लिए और पानी डाल देंगे जितना हमको ज़रूरत है। और बाद में तो पानी इससे जो है ना कि निकालना ही होता है, तो डाल देंगे और जो है ना कि बाद में निकाल कर और फिर बाद में जो भी मसाले हम डालेंगे वो बाद में डालेंगे। तो काफ़ी टाइम लगेगा इसको उबलने में, तो अच्छे से चूल्हा जला देते हैं और तब तक हमारा सरसों का साग उबलेगा। तब तक जो है ना कि हम मसाले पीस कर ले आएंगे, हल्दी मिर्च और जो इसमें हम पेठा लगाएंगे वो भी पीस कर ले आएंगे। और पेठा जो है ना, पेठा के लिए चावल मैंने पहले से ही भिगो दिए थे, एक डेढ़ घंटा पहले ही भिगो दिए थे, क्योंकि चावल थोड़े से वैसे वाले हैं जो को, कोटा वाले चावल आते हैं वही थे, तो मैंने पहले से ही इनको अच्छे से भिगो दिया था, तो अच्छे से चावल हमारे भीग गए थे। तो पेठा भी पीस कर ले आए हैं और हल्दी मिर्च और उसमें नमक भी डाल कर ले आए हैं। और इसमें जो है ना कि और बाकी के मसाले नहीं पड़ते हैं, धनिया प्याज ये चीज़ें नहीं पड़ती हैं, बस हल्दी मिर्च और लहसुन से छौंका लगता है। तो दो ही तीन मसाले पड़ते हैं। और यहाँ पर मैंने अच्छे से इसको उबाल लिया है और थोड़ा सा पानी भी, जो भी हमें ज़्यादा पानी लग रहा था वो पानी निकाल दिया है। और वैसे भी अगर पानी ना निकालो इससे तो जो है कि थोड़ा सा जो सरसों का साग होता है थोड़ा सा टेस्ट बदल जाता है, तो पानी जो भी था वो मैंने निकाल दिया है और हल्दी मिर्च डाल दी है। उसके बाद में थोड़ा सा पानी भी डाल दिया है, हल्दी मिर्च वाली जो कटोरी है उसको धुलकर।
और फिर से दोबारा से इसको ढककर रख देंगे, क्योंकि नमक भी डाला है तो थोड़ा सा पानी और ये छोड़ेगा और अच्छे से हमारा उबल जाएगा। उसके बाद में हम पेठा इसमें डालेंगे, पेठा लगाएंगे। तो जब अच्छे से बन जाएगा सरसों का साग, उसके बाद में ही पेठा जो है ना कि डाला जाता है, इसमें लगाया जाता है। और फिर थोड़ी देर और इसको पकने देंगे। तो हमारे यहाँ तो कुछ इसी तरीके से ये बनाया जाता है, लेकिन कई दीदियों को मैंने कुछ अलग तरीके से भी सरसों का साग बनाते हुए देखा है, एकदम से पतला पतला दाल की तरह, और जो है ना कि पतीली में बनाया जाता है। तो वो वाला तो हमारे यहाँ अभी नहीं बना है। और कई चीज़ें और भी डाली जाती हैं, जैसे पालक, बथुआ, कई चीज़ें उसमें डालते हैं सभी लोग, लेकिन हमारे यहाँ सिर्फ सरसों का साग ही बनाया जाता है इस तरीके से, और कुछ भी इसमें मिक्स करके नहीं बनाया जाता है। तो इधर दो तीन बार अच्छे से मैंने चलाकर भी देख लिया है, थोड़ी थोड़ी देर के लिए और पकने देते हैं। और इधर हमारी देवरानी जी बैठी हैं और ननद जी गई हैं थोड़ा बाज़ार को बड़ी अम्मा के साथ में। और इधर लगे हुए हैं हम खाना बनाने में, तो तब तक हम आटा भी लगा लेंगे जब तक हमारी सब्ज़ी बन रही है। तो सब्ज़ी बन जाएगी, उसके बाद में तुरंत से ही रोटियां सेकने लगेंगे। और इतने टाइम बंदर भी नहीं आते हैं, सुबह के टाइम बहुत सारे बंदर आते हैं तो बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाती है। बंदरों को देखना होता है और एक तरफ खाना भी बनाना होता है, तो थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है। और इधर आरोही भी आ गई हैं, तो आरोही अपने खेल में लगी हुई हैं। और यहाँ पर जो है ना कि सरसों का साग हमारा अच्छे से पक गया है, तो अब डाल देते हैं। थोड़ा सा पतला करके ही मैंने पेठा डाला है, तो अच्छे से मिल जाए और अच्छे से हम करछुली से मिला भी देंगे इसको। और फिर बीच बीच में जल्दी जल्दी इसको चलाते रहेंगे, तो जो है ना कि कढ़ाई में सरसों का साग ना चपके। वैसे तो चपकने लगता है बहुत जल्दी से, अगर जल्दी जल्दी ना चलाओ तो बहुत जल्दी से चपक जाता है कढ़ाई में। और एक दिन ऐसा ही हुआ था कि थोड़ी देर के लिए इसको ढककर रख दिया और चूल्हा थोड़ा सा तेज़ जल रहा था और पूरा जो है ना कि सरसों का साग कढ़ाई में चपक गया था। तो उस दिन थोड़ा सा ही बचा था और बाकी का जो है ना कि नीचे की साइड में जल भी गया था। तो आज हम बराबर से इसको चलाते रहे थे, तो बिल्कुल भी कढ़ाई में नहीं चपका है। और इधर डाल दी है लाल मिर्च, तो आज लहसुन बिल्कुल भी नहीं था, तो मैंने कहा चलो लाल मिर्ची से ही छौंका लगा देते हैं। वैसे भी ये वाला जो सरसों का साग होता है बहुत ही टेस्टी बनता है, चाहे लहसुन जैसे हो तो अच्छा रहता है, लेकिन आज लहसुन बिल्कुल भी नहीं था, तो मैंने कहा चलो अब तो जो है ना कि किसी के घर पर भी लेने जाएंगे तो यहाँ पर कोई है नहीं देखने वाला, तो मैंने कहा चलो लाल मिर्च से ही छौंका लगा देते हैं। तो यहाँ पर मैंने लगा दिया है छौंका और बहुत ही टेस्टी बना था। और हमारे यहाँ मेहमान भी थे। और एक हमारी दीदी जी ने कमेंट किया है कि आपके यहाँ कुछ काम है क्या, बहुत सारे मेहमान आ रहे हैं, तो काम भी है। और जैसे है ना कि सभी के मेहमान जो है ना कि इन दिनों में आते हैं, अमरूद हमारे यहाँ है जैसे बगिया है, तो इसी वजह से सभी लोग अमरूद खाने के लिए आते हैं ज़्यादातर। और वैसे तो सभी लोग आते जाते ही रहते हैं बराबर से ही, आप सभी ने देखा है, क्योंकि हमारे यहाँ सभी लोग ज़्यादा ही कुछ आते जाते रहते हैं।
और काफ़ी बड़ा परिवार है तो कोई ना कोई तो बना ही रहता है और अच्छा भी लगता है जब कोई ना कोई आ जाता है मेहमान। और आज भी जो है ना कि हमारी दीदी हैं, उनके पापा जी हैं यहाँ पर, तो आज पापा जी बुला कर ले आए थे हमारे ससुर जी, तो खाना आज यहीं पर खिलाया था। और बाजरे की रोटी भी सेंकी थी थोड़ी सी, तो पहले मैंने कहा गेहूं की रोटी बना लेते हैं, उसके बाद में बाजरे की रोटी बनाएंगे। और इधर बस बनाने लगे हैं रोटी। और अब जो है ना कि अंधेरा हो गया है, चारों तरफ से अंधेरा ही अंधेरा छा गया है, काफ़ी रात हो, रात हो गई है। वैसे अंधेरा तो जो है ना कि साढ़े पाँच बजे से ही हो जाता है, पाँच छः बजे काफ़ी अंधेरा हो जाता है। और इतने टाइम लगभग जो है ना कि टाइम हो गया होगा, साढ़े छः का ही टाइम होगा, ज़्यादा तो टाइम नहीं हुआ है क्योंकि जल्दी से ही खाना चढ़ा दिया था, तो खाना तो हमारा जल्दी से बन गया है। और जो है ना कि और जो नीचे के काम है वो थोड़ी सी देरी से हो पाते हैं। और वैसे तो गांव में सभी लोग जल्दी से ही खाना पीना बना खा लेते हैं और लेट जाते हैं। तो हमारा भी खाना जो है ना कि साढ़े सात तक तो बन ही जाता है, सभी लोग खा भी लेते हैं। यहाँ पर जब से चूल्हे पर बनाते हैं खाना तब से तो एक तरफ बनाते रहते हैं, दूसरी तरफ सबके लिए खाना लगा देते हैं, तो सभी लोग खा लेते हैं। तो इधर बैठे हैं मेहमान खा रहे हैं, पापा सभी लोग खाना बैठ कर खा रहे थे। और इधर आप सभी से मिले हैं दूसरे दिन सुबह के टाइम, तो आप सभी को गुड मॉर्निंग। और यहाँ पर आ गए हैं छत पर, तो शाम के थोड़े बहुत जो भी काम <laughs> बाकी रह गए हैं वो कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पर झाड़ू लगाएंगे, पूरी छत पर अच्छे से झाड़ू लगाएंगे। और देरी से ही आए हैं, जो नीचे के काम थे वो तो सारे हो चुके हैं, बस यहीं छत पर के ही सारे काम रह गए हैं। और आज जो है ना कि थोड़ा सा हल्का सा कोहरा आज भी है, तो कोहरा तो इन दिनों में रोज़ ही छा जाता है। और धूप भी हल्की हल्की ही निकलती है, ज़्यादा तेज़ धूप नहीं निकलती है। तो आज हम लोग कहीं पर जाने वाले भी हैं, लेकिन सुबह से नहीं मालूम था, उसके बाद में थोड़ी देरी में ही मालूम पड़ा। वैसे तो जल्दी से तैयारी कर लेते, लेकिन बाद में बड़ी अम्मा ने बताया था तो हम लोग गए थे। और इसी दिन हमारा ब्लॉग नहीं आ पाया था, तो ये हो गया था ब्लॉग तो मैंने अपलोड भी कर दिया था, लेकिन वहाँ पर जो है ना कि नेटवर्क की दिक्कत हो रही थी, तो बिल्कुल भी नेटवर्क नहीं थे, तो उसकी वजह से हमारा वीडियो जो है ना कि आप सभी तक नहीं पहुँच पाया था। और वैसे तो हम इस चीज़ का ध्यान रखते हैं कि रोज़ ही हमें आप सभी के पास में ब्लॉग पहुंचाना है, तो रोज़ ही ध्यान करके ही आप सभी के पास में पहुंचा देते हैं। और उस दिन इतनी ही प्रॉब्लम हो गई थी कि बिल्कुल भी डाटा नहीं चल रहा था, तो उसकी वजह से आप सभी के पास में ब्लॉग नहीं पहुंचा पाए थे। और अभी यहाँ पर रख दी है मैंने चाय बनने के लिए, तो पहले दूध मैंने कहा गर्म कर लेते हैं। पहले पानी मैंने थोड़ा सा गर्म किया है, क्योंकि आरोही के पापा भी पानी पी लेते हैं गर्म वाला, जो सुबह के टाइम एक गिलास पी लेते हैं और फ़ायदा भी करता है गर्म पानी सुबह सुबह पियो। और इधर फिर रख दी थी मैंने चाय, तो चाय हमारी बन गई है और इसको छान लेते हैं और जल्दी से बस खाना बनाने की तैयारी करने लगेंगे। और बड़ी अम्मा बोल गई थी, तो आज जो है ना कि गोद भराई हमारे यहाँ है, हम लोग जाएंगे गोद भरने के लिए।
तो सभी लोग तैयार होकर, सभी लोग तो नहीं जाएंगे, जैसे जो लोगों को जाना है वो लोग जाएंगे। हम जाएंगे, आरोही और हमारे ननद जी हमारे घर से और बड़ी अम्मा के घर से सभी लोग जाएंगे। उनकी दोनों बहुएं जाएंगी और दोनों ल-, तीन लोग लड़के हैं वो भी जाएंगे। तो सबसे छोटे वाले लड़के की उनके यहाँ हम लोग जाएंगे गोद भराई के लिए। और इधर खाना हमारा जो है ना कि आधा ही बन पाया था, फिर उसके बाद में हमारी देवरानी जी ने खाना बनाया था और सभी काम उन्हीं ने फिर संभाले थे। हम लोग लग गए थे तैयारी करने में, हम और हमारी ननद जी। तो इधर मैंने आरोही को तो तैयार कर दिया है और मैंने भी साड़ी पहन ली है, हमारी ननद जी भी तैयार हो गई हैं। बस कलर लगाना बाकी रह गया था। वैसे अगर ये एक दो दिन पहले से पता हो तो थोड़ी सी अच्छे से तैयारी हो जाती है पहले से ही, लेकिन हमें पता नहीं था, तो आज ही सुबह ही पता चला। तो जो है ना कि मैंने कहा चलो जल्दी जल्दी तैयारी कर लेते हैं। और कलर रह गया था सिर्फ, तो मैंने कहा कलर भी पैरों में लगा लेते हैं। वैसे तो एक दिन पहले ही हम कलर लगा लेते हैं तो अच्छे से पक्का भी हो जाता है कलर, अच्छा भी लगता है, कलर भी खिलकर आता है जब पक्का कलर हो जाता है। और कलर ही बस लगाना बाकी है, और तो बाकी हम तैयार हो चुके हैं। और अभी दीदी नहीं तैयार हुई थी, जो है ना कि बड़ी अम्मा के घर पर सभी लोग तैयार हो रहे थे, हम लोग तो जल्दी से ही तैयार हो गए थे। और आज भी हमारे घर मेहमान आए हुए हैं, क्योंकि जब परिवार में मेहमान आते हैं तो हमारे और पर उनके सभी के मेहमान होते हैं। तो आज भी आई हैं, दीदी आई हैं और भैया आए हैं। और इधर आरोही तैयार होकर खेल में लगी हुई हैं अपने। तो आरोही को पहले ही मैंने तैयार किया है, क्योंकि आरोही को नहलाना भी था, तो आज मैंने आरोही को नहलाया है, बाल भी धुले हैं। और वैसे तो दूसरे तीसरे दिन सिर्फ नहला देते हैं, लेकिन आज मैंने आरोही के बाल भी धुल दिए हैं। तो सुबह ही बिल्कुल नहला दिया था, जैसे ही हम हमें पता चला वैसे ही आरोही को नहला दिया। और आरोही के बाल भी अच्छे से मैंने धूप में सुखा दिए थे। उसके बाद में आरोही यहाँ पर लेकर आई थी नेल पॉलिश, तो ये देखो लगा रही हैं बैठकर। और मैंने नहीं लगा पाई थी, हमें बिल्कुल ध्यान ही नहीं रहा था। फिर बाद में लास्ट में मैंने लगाई थी, आरोही सबसे पहले लगाकर बैठ गई थी। और इधर हमारी ननद जी तैयार हो गई हैं। मैंने और हमारी ननद जी ने एक सा ही मैच का ही पहना है। और ये वाली साड़ी जो है ना कि हमें ठीक लग रही थी, मैंने कहा यही वाली पहनते हैं। हमारी ननद जी ने भी बोला कि यही वाली पहनो, ये अच्छी लग रही है। और हमारी कई दीदियों को ये वाली साड़ी पसंद भी आती है। जब भी हम पहनते हैं साड़ी तो हमारी दीदियाँ बोलती हैं कि साड़ी बहुत ही अच्छी लग रही है ये वाली। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह आप सब हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा, अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखना। और इधर हम लोग वहाँ से आ गए थे, वहाँ का मैंने आप सभी को कुछ भी नहीं दिखाया, क्योंकि सभी की अपनी अपनी लाइफ होती है, तो हम जो है ना कि औरों का नहीं दिखा सकते, उसके लिए आप सभी से माफ़ी चाहेंगे।
और वहाँ से आने के बाद में हम अपनी ननद जी के यहाँ गए थे, जो हमारी ताऊ जी की बेटी है उनके यहाँ। तो यहाँ पर हम लोग चाय नाश्ता करने के लिए चाय वाय लेकर जा रहे थे। और जल्दी जल्दी में जो है ना कि थोड़ी ही देर रुक पाए थे, लगभग जो है ना कि बीस मिनट ही रुक पाए थे, बीस तीस मिनट। और उसके बाद में वहाँ से भी हम लोग निकल पड़े थे। और आरोही थोड़ा सा थक भी गई थी, तो आरोही गई और ठंडी भी लग रही थी बहुत ज़्यादा, काफ़ी रात हो गई थी। लगभग जो है ना कि हम लोग नौ बजे घर पर आ पाए थे, नौ के बाद में ही आ पाए थे। तो काफ़ी रात भी हो गई थी और आरोही को ठंडी भी लग गई थी। तो आरोही आते ही जो है ना कि वहाँ पर लेट गई थी दीदी के यहाँ। और उसके बाद में यहाँ घर पर आई आरोही, यहाँ पर भी सो गई हैं। मैंने यहाँ पर लिटा दिया आरोही को और चा, चादर भी लपेटी थी और उसके बाद में कंबल उड़ा दिया था। आरोही सो गई हैं आराम से। और हम लोग यहाँ पर बैठकर कुछ बातें कर रहे थे, जो भी जैसे है ना कि कहीं से भी आओ तो पूछने लगते हैं कि कैसा क्या था, तो वही सारी बातें कर रहे थे। और हमें भी बहुत ज़्यादा ठंडी लग रही थी, तो मैंने फिर चाय बनाई और फिर हम लोगों ने कहा चलो चाय पीते हैं, क्योंकि चाय पी लो तो ठंडी हल्की हो जाती है, वैसे तो ठंडी छुटती ही नहीं है।
ये जा रहे आरोही के पापा। बच्चा
और थोड़ी सी उल्टी उल्टी भी जो है ना कि आने की संभावना <laughs> रहती है, चक्कर आ रहे थे तो उसकी वजह से भी खिड़की जो थी वो दोनों खुली रखी थी कि थोड़ी सी हल्की हल्की हवा है तो मन वैसा रहता है, अच्छा मन रहता है। और अगर खिड़की बंद हो जाती हैं फिर जो है ना कि चक्कर आने लगते हैं, उल्टी आने लगती है। तो इसी वजह से ज़्यादा ही कुछ ठंडी लग रही थी रात में। और इधर आप सभी से ये क्लिप एक दिन पहले का ही है, तो ये क्लिप मैंने आप सभी के साथ में शेयर नहीं कर पाया था, तो वही मैंने ऐड कर दिया है बाद में। यहाँ पर हम लोग जा रहे हैं बगिया को। आरोही के पापा जल्दी से आ गए थे दुकान से, तो हम आरोही के पापा ने कहा चलो आज चलते हैं बगिया, तो मैंने कहा चलो।
ये गैया सही वो गैया चली गई। एक ये वाली गैया जा रही है।
और इधर आरोही डर रही थी गाय से, तो यहाँ पर गाय जो है ना कि बहुत सारी गाय जो है ना कि ऐसे ही छुटी हुई घूमती रहती हैं। कुछ तो गाय ऐसी होती हैं कि दूध भी देती होती हैं, वो भी ऐसे ही खुले में घूमती रहती हैं। और एक जो आगे गाय जा रही है वो तो दूध दे रही है, क्योंकि पता चल रहा है कि दूध भरा हुआ है।
रुको हम आगे आ जाते हैं।
तो आरोही के पापा बोल रहे थे कि इसको पकड़ ले और दूध निकाल लेंगे, तो मैंने कहा ऐसे नहीं पकड़ पाओगे, क्योंकि जो गाय होती हैं ये जो खुली हुई घूमती हैं, ये इनको बहुत ही मुश्किल हो जाता है इनको पालना।
तो कहीं फेंके आओ तुमने हमें लगा सेटिंग गड़बड़ कर दी। आओ आओ। सही के मारे? का?
कई लोगों ने हमारे गांव में जैसे है ना कि पकड़ लेते हैं, पालते भी हैं, और कई लोग छोड़ भी देते हैं खुले में ऐसे ही।
है नहीं सूरज उधर है।
और इधर हम लोग जा रहे हैं खेत पर, और इन दिनों में दिनों में जो है ना कि खेत का नज़ारा काफ़ी हरा भरा और सुंदर है, पीले पीले फूल खिले हुए हैं।
आओ तो नहीं बढ़िया है।
और आलू की इन दिनों में हमारे यहाँ खुदाई चल रही है, तो आलू तो एकदम से तैयार ही हैं, सभी के आलू तैयार हैं। और हमारे आलूओं की भी एक दो दिन में खुदाई होने वाली है। और इधर आरोही भी जो है ना कि मांग बेंदा बनाए थे लगाने के लिए, और मैंने भी बनाया है, क्योंकि बहुत ही प्यारे प्यारे फूल खिले हुए हैं।
इधर आरोही का झुमका ये टंगा।
और इधर हम लोग पहुंचने ही वाले हैं बस अमरूद वाली बगिया।
और आज दूसरी रास्ता से आए हैं क्योंकि जब भी ये आरोही के पापा आते हैं तो दूसरी रास्ते से ही लिबा, हम लोगों को लिबा कर लाते हैं।
गिरी।
यहाँ पर जो है ना कि एकदम से सीधी रास्ता होती है और उधर से थोड़ी सी जो है ना कि घास पेड़ पौधे खड़े हैं तो उधर से इतनी साफ़ सुथरी रास्ता नहीं होती है।
ये रास्ता बंद है यहाँ से। ये हमारे खड़े हैं आलू। के इनकी कोई थोड़ी ना खुदाई हुई है भाई।
ये वाली बिल्कुल साफ़ सुथरी रास्ता होती है जहाँ से आरोही के पापा आ जाए हैं।
हाँ? सरसों।
और इधर हम आ गए हैं अपनी अमरूद वाली बगिया।
ये सरसों खड़ी है।
तो यहाँ पर थोड़े में हमारे आलू खड़े हैं और बाकी के खेत में है सरसों।
इधर ये आरोही चल रही है, आरोही के पापा।
तो सरसों अब तो फूल गई है, लेकिन अभी दो महीने लग जाएंगे इसको तैयार होने में।
और अब हम लोग बगिया पाए हैं। आध घंटा हो गया है।
होली तक तैयार होगी तब ये जो है ना कि इसकी कटाई होगी।
छोड़ो बथुआ हटो।
आलू तो जल्दी से तैयार हो जाएंगे क्योंकि आलू तो अब बस दो चार दिन में इनकी खुदाई ही होने वाली है।
चलो अमरूद ढूंढो जल्दी।
और अमरूद भी बहुत सारी अमरूद लगी है और बहुत सारी अमरूद जो है ना कि तोतों ने खा ली है।
ये चार। चले पानी नहीं लगे तब है।
और जो भी पक्षी होते हैं, बहुत सारे पक्षी होते हैं जो कि रात में भी अमरूद खा लेते हैं।
ये अमरूद वाली बगिया आ गए हैं।
तो यहाँ पर जो हमारे ताऊ जी हैं वो तो रखाते हैं बगिया, वो तो रात में ही, रात में भी रहते हैं और दिन में भी पूरा दिन रहते हैं। और रात में उनके लिए खाना आना यहीं पर आता है तो वो तो यहीं पर रहते हैं, लेकिन हमारे यहाँ कोई नहीं रहता है।
ककड़ी लगी हुई है। आरोही बोल रही है ककड़ी लगी हुई है और मूली उखाड़ लो।
तो बहुत सारे जो पक्षी हैं वो अमरूदें उन्होंने खा ली हैं।
ये बढ़िया हाँ। और तुम पापा को बोल ले रहे हैं ही नहीं मम्मा बोल
और इधर हमारे खेत में मूली भी खड़ी है, काफ़ी अच्छी अच्छी मूली है।
ये देखिए उखाड़ी मूली और आरोही उखाड़ रही है।
तो आरोही के पापा ने कहा कि मूली भी लेकर चलते हैं घर।
आरोही उखाड़ अरे उखाड़ी ली आरोही।
यहाँ पर एक आरोही के पापा ने उखाड़ी मूली, तो आरोही ने दो चार मूलियाँ उखाड़ी थी।
एने रख लो।
और ये जो है ना कि बंद ही नहीं कर रही थी, उखाड़ उखाड़ती ही चली जा रही थी।
ये कर। अरे बहुत उखड़ी जाई देखो इधर बहुत खड़ी है।
फिर मैंने मना किया, नहीं अब नहीं उखाड़नी है, बस इतनी ही रहने दो।
अब रहन रखी हुई घर बेटा अम्मा ले गई हैं।
और घर पर भी मूली बुआ भी ले गई थी, क्योंकि बुआ तो रोज़ ही बगिया आती हैं, तो मूली अमरूद ये सारी चीज़ें लेकर ही जाती हैं।
बस ये अपना उखड़ी हो बस रखी दो। आरोही चढ़ी हो पेड़ पर? जी।
और यहाँ पर आरोही के पापा चढ़ गए हैं अमरूद के अमरूद के पेड़ पर।
समार की चढ़ी हो।
<laughs> तो हम बोल रहे थे कि संभाल कर चढ़ना, क्योंकि जो अमरूद का पेड़ होता है बहुत जल्दी से टूटता नहीं है, लेकिन टूटने का डर भी रहता है।
अब हमें क्या पता तुमने देखी कहूँ पर?
पतली पतली सी जो है ना कि बिल्कुल डाँढ़ें होती हैं इनकी।
हम्म।
और इस वाले जो ये वाला पेड़ है इसमें बहुत ही मीठी मीठी अमरूदें लगती हैं।
में लगी बताओ सब उखाड़े दे दियो का? अब ना उखड़ियो? अरे अब ना उखड़ियो।
तो इसी पर जब भी ये आते हैं तो इसी से अमरूदें तोड़ते हैं।
ये सरसों है हमारी अभी तैयार अभी तैयार हुए हुए लगभग जो है ना दो मंथ लग जाएंगे के?
और काफ़ी अच्छे हरियाली है खेतों में, एकदम से पीले पीले फूल खिले हैं। और ये जो बड़ी बड़ी सरसों होती है इनके कुछ ज़्यादा ही अच्छे फूल लगते हैं, एकदम से घने घने और बहुत ही अच्छे पीले पीले से।
होली तरफ हुई है।
और आज के लिए दोस्तों बस यहीं तक। आज का ब्लॉग हमारा कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना।
धीरे से उस वाले दूसरे वाले पेड़ पे चलो उधर बहुत।
कल फिर मिलेंगे एक न्यू ब्लॉग के साथ में, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते।